दादी माँ के बहुत ही आसान बेस्ट बत्तीस kitchen tips, समय निकालकर ज़रूर सुनें। नंबर एक, नींबू या संतरे के छिलकों को फेंकें नहीं, धूप में सुखाकर बारीक पीस लें। इस चूर्ण से कुल्ला करने से मुँह साफ होता है। नंबर दो, खुशबूदार चावल बनाने हों तो बनाते समय उसमें दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा डाल दें। नंबर तीन, अंकुरित दालों को ज़्यादा समय तक फ्रेश रखने के लिए नींबू का रस मिलाकर फ्रिज में रखें। नंबर चार, कचौड़ियाँ बनाते समय मैदे में थोड़ा सा दही डालकर गूंदें, कचौड़ियाँ सॉफ्ट और टेस्टी बनेंगी। नंबर पाँच, देसी घी को ज़्यादा दिनों तक ताज़ा रखने के लिए उसमें एक टुकड़ा गुड़ और एक टुकड़ा सेंधा नमक डाल दें, घी ताज़ा बना रहेगा। नंबर छः, पनीर या चीज़ कद्दूकस करते समय कद्दूकस पर थोड़ा सा तेल लगा लें, पनीर और चीज़ चिपकेगा नहीं। नंबर सात, अगर सुबह गोभी की सब्जी बनानी है तो गोभी को रात में बड़े टुकड़ों में तोड़कर नमक के पानी में डालकर रख दें, गोभी के कीड़े निकल जाएँगे तथा गोभी सफ़ेद और खिली खिली बनेगी। नंबर आठ, दूध या खीर जल जाए तो उसमें दो तीन पान के पत्ते डालकर गर्म करें, जलने की खुशबू चली जाएगी। नंबर नौ, हरी सब्जियों को पकाते समय अगर एक चौथाई चम्मच चीनी मिला दें तो सब्जियों का रंग अच्छा रहता है। नंबर दस, अगर आप डेजर्ट खीर या कस्टर्ड बना रही हैं तो भारी तले का बर्तन इस्तेमाल करें, इससे बर्तन जलेगा नहीं और डेजर्ट का टेस्ट भी बढ़ेगा। अगर आप डेजर्ट में क्रीमी टेक्सचर चाहती हैं तो फुल क्रीम दूध का इस्तेमाल करें। नंबर ग्यारह, मेथी की कड़वाहट हटाने के लिए थोड़ा सा नमक डालकर उसे थोड़ी देर के लिए अलग रख दें। नंबर बारह, एक टीस्पून शक्कर को भूरा होने तक गर्म करें। केक के मिश्रण में शक्कर को मिला दें। ऐसा करने पर केक का रंग अच्छा आएगा। नंबर तेरह, आलू के पराठे बनाते समय आलू के मिश्रण में थोड़ी सी कसूरी मेथी मिला दें। पराठे इतने स्वादिष्ट होंगे कि हर कोई ज़्यादा खाना चाहेगा। नंबर चौदह, आटा गूंदते समय पानी के साथ थोड़ा सा दूध मिलाएँ। इससे रोटी और पराठे का स्वाद बदल जाएगा और वह बहुत मुलायम बनेंगे। नंबर पंद्रह, सरसों का साग बनाते समय उसमें एक शलगम डालें, स्वाद दुगना हो जाएगा। नंबर सोलह, खीर ज़्यादा पतली हो गई हो तो थोड़ा कस्टर्ड पाउडर मिलाएँ। नंबर सत्रह, सब्जी में कच्चा पनीर डाल रहे हैं तो उसे हल्दी मिले पानी में पंद्रह मिनट भिगोकर डालें। नंबर अठारह, दही पतला करना हो तो उसमें पानी की जगह दूध मिलाएँ। नंबर उन्नीस, चने की दाल को आधे घंटे के लिए भिगोकर रख दें, फिर इनको पीसकर पकोड़े बनाएँ, काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होंगे।
नंबर बीस, घर में बेसन ख़त्म हो गया है और पकोड़े बनाने हैं तो बाज़ार भागने की ज़रूरत नहीं है। घर में रखी चने की दाल को ग्राइंडर में पीसकर फटाफट बेसन तैयार किया जा सकता है। नंबर इक्कीस, अगर आपको आटे में कीड़े लगने से बचाना है तो आटे में करीब 10 से 15 सूखी लाल मिर्च और तेज पत्ता मिक्स करके डालें। ध्यान रखें कि मिर्च के बीज इनमें ना पड़ें। नंबर 22, मिक्सी के जार से बदबू हटाने के लिए जार को बेकिंग पाउडर और नींबू का रस डालकर साफ करें। नंबर तेईस, भरवा मिर्च को ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मिश्रण में सौंफ और राई को दरदरा पीसकर डालें। नंबर चौबीस, फ्रिज के दाग को साफ करने के लिए नींबू पर नमक लगाकर रगड़ने से दाग गायब हो जाते हैं। नंबर पच्चीस, अक्सर ऐसा होता है कि काफ़ी समय तक दाल पड़ी रहे तो उनमें कीड़े पड़ जाते हैं। इससे बचने के लिए दाल में नीम के पत्ते डाल दें, इससे दाल खराब नहीं होती है। नंबर छब्बीस, सब्जी में नमक अधिक हो जाने पर नंबर छब्बीस, सब्जी में नमक अधिक हो जाने पर उसमें आटे की छोटी-छोटी गोलियां बनाकर डालें, इससे नमक कम हो जाएगा। खाना परोसते समय निकाल दें। नंबर सत्ताईस, चावलों को किसी डिब्बे में रखते समय कुछ तेज पत्ता या हल्दी के टुकड़े डाल दिए जाएं तो चावलों में कीड़े नहीं लगते और ना ही जाल पड़ती है। नंबर अट्ठाईस, नूडल्स को उबालते समय उबलते हुए पानी में थोड़ा सा नमक और तेल की दो तीन बूंदें डालें और निकालने के बाद उन्हें ठंडे पानी से धो लें तो नूडल्स आपस में नहीं चिपकती हैं। नंबर उनतीस, आजकल लोग लहसुन को भी फ्रिज में स्टोर करते हैं, पर ऐसा माना जाता है कि उससे उसका स्वाद बिगड़ जाता है। इसे भी किचन में ऐसी जगह रखना चाहिए जहां ना ज़्यादा ठंड हो और ना ही ज़्यादा गर्मी। नंबर तीस, इमली को लंबे समय तक रखने के लिए इसे सुखाकर नमक लगाकर एक एयर टाइट डिब्बे में रखें। इससे कम से कम साल भर तक ख़राब नहीं होती है। नंबर इकतीस, दही भल्ले बनाते समय इस बात का ध्यान रखें कि इसके घोल को एक ही दिशा में फेंटें, इससे भल्ले फूले हुए बनते हैं। नंबर बत्तीस, अगर आप दही को ज़्यादा टेस्टी बनाना चाहते हैं तो दही जमाते समय दूध में पाँच से छः काजू का पेस्ट मिला दीजिए, इससे दही का स्वाद लाजवाब होगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।